शिक्षार्थियों और दर्शकों नमस्कार। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान की ओर से मैं विवेक सिंह आज आपका इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। आज हम उच्चतर माध्यमिक स्तर पर भूगोल विषय के अंतर्गत बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय या बिंदु पर, जो है प्रेशर एंड विंड्स यानी दाब और पवनें। इस कार्यक्रम में हम जिन प्रमुख बिंदुओं पर बात करेंगे वो होंगे air pressure and its measurement, distribution pattern of air pressure, factors impacting distribution of air pressure, relationship between the temperature and other factors in existence of pressure belts. इसके अलावा हम बात करेंगे वायु दाब के मौसमी वितरण पर, साथ ही प्रेशर ग्रेडियंट्स और पवनों की जो गति है उसके बीच में क्या संबंध है, हम इसकी भी बात करेंगे। साथ ही हम जानेंगे कि कैसे विभिन्न प्रकार की पवनें और चक्रवात हमें देखने को मिलते हैं। ये तो बात थी उन बिंदुओं की जो कि आगे की चर्चा में हम शामिल करने जा, जा रहे हैं। तो आइए हम सबसे पहले बात करते हैं एयर प्रेशर यानी वायु दाब की और हम कैसे इसका मापन करते हैं। मापन के पहले आइए हम जानें कि आखिर वायु दाब है क्या। अक्सर हम बात करते हैं कि वायुमंडल ने एक आवरण के रूप में इस पृथ्वी को घेर रखा है। वास्तव में पृथ्वी की जो गुरुत्वाकर्षण शक्ति है उसकी वजह से हमारे चारों ओर वायु का आवरण, जिसे कि हम वायुमंडल बोलते हैं, वो पाया जाता है। अब अक्सर हम मान लेते हैं कि जो वायु है उसका वजन नहीं होता, लेकिन क्या वास्तव में ऐसा है? जी बिल्कुल नहीं। अगर उदाहरण के लिए आप अगर मान लीजिए आपके पास एक खाली ट्यूब हो, आप उसका वजन लीजिए और उसके बाद उसमें हवा भरिए और फिर वजन लीजिए, तो निश्चित रूप से आपको उसमें वजन का अंतर समझ में आएगा। यही वास्तव में वायु का वजन यानी वायु में वजन होता है। अब इतने विशाल वायुमंडल का धरातल पर निश्चित रूप से दबाव पड़ता है, यानी वजन है, वजन का है, है तो निश्चित रूप से उसका दबाव पड़ेगा। तो किसी निश्चित भूभाग पर वायु के पड़ने वाले वजन को या उससे जो दबाव उत्पन्न होता है उसे ही हम वायु दाब कहते हैं, यानी इसे हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर की संज्ञा देते हैं। यानी किसी स्थान विशेष पर वहाँ पर लंबवत रूप से जो वायु का प्रसार है उसका वजन निचली परतों पे होता है और वही उसका वायु दाब होता है। अब हम इसका मापन कैसे करते हैं? तो इसके मापन के लिए एक यंत्र होता है जिसे हम बैरोमीटर या वायु दाब मापी कहते हैं और इसको per unit force per unit area के रूप में मापा जाता है।
अब इसको मापने का जो तरीका है या हम कहें जो यूनिट है उसे हम मिली बार कहते हैं, जिसको एमबी के रूप में दर्शाया जाता है। वन मिली बार वायुदाब का जो वजन है वो वास्तव में वन ग्राम पर सेंटी पर स्क्वायर सेंटीमीटर के बराबर होता है। इन दोनों में एक समानता आपको देखने को मिलेगी। इसी तरह अगर आप देखें कि एक हज़ार मिली बार वायु दाब जो है वो लगभग एक दशमलव शून्य पाँच तीन किलोग्राम पर स्क्वायर सेंटीमीटर के बराबर होता है सी लेवल पर। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि सागर तल पर जो माध्य औसत वायु वायुदाब है वो एक हज़ार तेरह दशमलव दो पाँच मिली बार होता है। तो ये तो बात थी कि वायुदाब क्या है, उसको हम कैसे मापते हैं और किन इकाइयों के द्वारा हम उसे प्रदर्शित करते हैं। लेकिन जो वायुदाब है वो समान नहीं होता। बहुत सारे ऐसे कारक हैं जो उसे प्रभावित करते हैं और उन कारकों के प्रभाव से अलग-अलग क्षेत्र में हमें वायुदाब में भिन्नता देखने को मिलती है। चूँकि प्रत्येक क्षेत्र में कोई अलग कारक प्रभावी हो सकता है। साथ ही चूँकि वायु की जो, वायु का जो घनत्व है उसमें भी क्षेत्रीय भिन्नता देखने को मिलती है। साथ ही ये जो भिन्नता है वो दो तरीकों से आपको देखने को मिल सकती है। पहला तो यह है कि वायु दाब में हमें लंबवत भिन्नता भी देखने को मिलती है और साथ ही इसके क्षैतिज वितरण में भी भिन्नता हमें देखने को मिलती है। तो वायुमंडल की अलग-अलग पेटियों में तापमान की अलग-अलग दशाओं की वजह से भिन्न घनत्व होता है और भिन्न घनत्व के होने के कारण वहाँ पर अलग ताप, अलग वायुदाब आपको देखने को मिल सकता है। उसी तरह अगर आप जाएँ वायुमंडल की ऊपरी परतों पे, जो कि अपेक्षाकृत कम घनत्व वाली हैं, तो वहाँ पर वायुदाब कम होगा, लेकिन जैसे ही हम धरातल की ओर आते हैं तो ये वायुदाब बढ़ता जाता है। तो इस तरह से वायुदाब के वितरण में भिन्नता हमें देखने को मिलती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि लंबवत वितरण वायुदाब का यानी वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से है। जैसे मैंने कहा कि वायुदाब का वितरण लंबवत रूप से पाया जाता है और वायु का जो वजन है उसका दबाव निचली परतों पे मिलता है। अब इसका असर क्या होता है? असर ये होता है कि जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं वहाँ पर ऊंचाई पर पहली तो बात है तापमान आ, हमें आ, देख कम देखने को मिलेगा और उसके साथ ही आप वहाँ पर वायु का घनत्व भी आपको कम देखने को मिलेगा। चूँकि वायु का घनत्व कम होता जाता है, इस कम होते घनत्व के साथ ही वायुदाब भी हमें वहाँ पर कम देखने को मिलता है। अगर इसको इस तरह से देखें कि अगर सामान्य रूप से वायुदाब के आ, में जो कमी आए ऊंचाई के साथ बढ़ने पर, वो प्रत्येक 300 मीटर पर चौंतीस मिलीबार हो जाती है। लेकिन इस इस आधार पर ज़्यादा ऊंचाई पे जाने पर वायुदाब और भी जाना, और भी कम हो जाना चाहिए। लेकिन उसके अलावा और भी कई सारे कारण हैं जो कि इसे प्रभावित करते हैं लंब लंबवत वितरण में। जैसे हम वहाँ पर वाटर वेपर यानी जल वाष्प की मात्रा किस प्रकार से है, टेम्परेचर या तापमान वहाँ पर वायु का किस प्रकार से है, साथ ही पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण शक्ति का जैसे जैसे ऊंचाई पर जाते हैं उसका प्रभाव भी बदलता है। तो ये सारे कारक मिलकर वायुदाब के लंबवत वितरण को प्रभावित करते हैं और उसमें अंतर लाते हैं। अब इन बहुत सारे कारकों का एक सामान्य प्रभाव आप देखें तो ऊंचाई के साथ हम देखते हैं कि वायुदाब में कमी आती जाती है। तो हमने बात की कि तापमान का असर होता है, साथ ही वायु वायु के घनत्व का भी असर होता है। यही कारण है कि अगर आप पहाड़ों पे जाएँ तो वहाँ पर आपको कम वायुदाब मिलेगा, जबकि आप निचली सतहों पर जैसे ही आएँगे धरातल पर, वहाँ पर आपको ज़्यादा वायुदाब देखने को मिलेगा। तो इस तरह से निश्चित रूप से वायुदाब में भिन्नता लंबवत है और वायुमंडल की जो विभिन्न पेटियाँ हैं उनमें अगर आप जाएँ तो ऊंचाई पर कम वायुदाब और निचली सतहों पर ज़्यादा वायुदाब देखने को मिलेगा। अब इसके बाद बात आती है क्षैतिज वितरण की। क्षैतिज वितरण में और भी ज़्यादा भिन्नता आपको देखने को मिलेगी क्योंकि यह क्षैतिज वितरण बहुत सारी भौतिक दशाओं से भी प्रभावित होता है। अब इस वितरण को हम प्रदर्शित कैसे करते हैं? तो इसका प्रदर्शन हम प्रदर्शन हम आ, करते हैं आइसोबार से, यानी समदाब रेखाओं से। समदाब रेखाओं का तात्पर्य है कि धरातल पर समान वायुदाब के बिंदुओं को मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा जो सामान्यतः मानचित्र पर अंकित की जाती है। आप इस चित्र के माध्यम से देख सकते हैं कि कैसे एक वृत्त के रूप में आ, या एक गोले के रूप में ये वायुदाब रेखाएँ हैं और एक वायुदाब रेखा एक निश्चित वायुदाब की मात्रा को प्रदर्शित करती है। अब जैसे जैसे इस वायुदाब रेखाओं की प्रवणता में भिन्नता आती है, वैसे वैसे हमें वायु हमें वायु के प्रवाह में यानी पवनों में जो गति है उसमें भिन्नता देखने को मिलती है। वास्तव में जितनी ज़्यादा ये वायुदाब रेखाएँ पास पास होती हैं उतनी ही तेज़ी से वहाँ पर हवाएँ चलती हैं। तो इस तरह से इन समदाब रेखाओं में जो परिवर्तन है उसे हम प्रेशर ग्रेडियंट के रूप में भी जानते हैं। क्षैतिज वितरण पूरे विश्व में समान नहीं है, अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग कारक इसे प्रभावित करते हैं। सबसे बड़ा प्रभाव तो जल और थल के वितरण का पड़ता है।
लेकिन इसे प्रभावित करने वाले जो प्रमुख कारक हैं, उनमें हम तीन को शामिल करते हैं। पहला तो है वायु का तापमान, दूसरा है पृथ्वी का घूर्णन और तीसरा है जल वाष्प की उपलब्धता या उसका दबाव। तो ये कारक हैं जो कि वायुदाब के क्षैतिज वितरण को प्रभावित करते हैं। अब ये कैसे प्रभावित करते हैं, इसे जानना भी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो हम बात करते हैं तापमान की। अगर हम तापमान की बात करते हैं तो आपने देखा होगा कि भूमध्यरेखीय क्षेत्र में जहाँ पर कि वर्ष भर सूर्य क्षैतिज लंबवत रूप से चमकता है, वहाँ पर तापमान ज़्यादा होता है। इस ज़्यादा तापमान की वजह से वहाँ पर कम वायुदाब पाया जा, जाएगा। लेकिन जहाँ पर तापमान कम है वहाँ पर हमें ज़्यादा वायुदाब देखने को मिलता है। इस तरह से तापमान और वायुदाब के मध्य में एक तरह से विपरीत संबंध हमें देखने को मिलता है। ये क्षैतिज वितरण की हम बात कर रहे थे, उस समय ध्यान देने योग्य है। यही कारण है कि भूमध्य रेखीय क्षेत्र में हम इसे इक्वेटोरियल लो और डोल्ड्रम कहते हैं, यानी वहाँ पर वायुदाब अत्यधिक कम होता है और इस वजह से वहाँ पर हवाओं का क्षैतिज प्रवाह नहीं होता। ये तो बात थी तापमान की। तापमान के साथ एक और भी ध्यान देने योग्य बात है कि तापमान का प्रभाव वायुमंडल की जो हम मोटाई की बात करते हैं उसके साथ ही है। कारण ये बनता है कि जो गर्म हवा होती है वो ऊपर उठती है, ऊपर उठती है तो इस प्रकार से उस क्षेत्र में हमें वायु दाब में कमी देखने को मिलती है। उसी तरह से ये ऊपर उठती हवा ऊंचाई पर जाकर शीतल होती है और फिर वापस धरातल पर आती है और जहाँ पर ये धरातल पर उतरती है वहाँ पर हमें इसके घनत्व में, वायु के घनत्व में हमें वृद्धि देखने को मिलती है और वहाँ पर वायुदाब बढ़ जाता है। तो इस तरह से तापमान सीधे वायुदाब के वितरण को प्रभावित करता है। इसके बाद बात आती है पृथ्वी के घूर्णन की। पृथ्वी के घूर्णन की वजह से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यानी केंद्र विमुख बल बनता है। आखिर ये केंद्र विमुख बल क्या है? इसका तात्पर्य है कि वायु जब किसी स्थान से चलती है, लेकिन पृथ्वी चूंकि घूर्णन कर रही है और तब तक वो स्थान आगे निकल चुका होता है, इस कारण से वायु अपने मूल स्थान से एक दूसरी दिशा में प्रसरित हो जाती है, यानी विचलित हो जाती है। इस वजह से हमें जहाँ से वायु प्रवाह हमें देखने को मिलता है वहाँ पर कम वायुदाब, जबकि जिधर प्रवाह होता है वहाँ पर हमें उच्च वायुदाब देखने को मिलता है। इसकी वजह से एक और चीज़ होती है कि आप देखेंगे कि जब उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर वायु का प्रवाह होता है तो पवनों की दिशा में भी परिवर्तन इस पृथ्वी के घूर्णन की वजह से हमें देखने को मिलता है।
साथ ही घूर्णन की वजह से कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस भी हमें देखने को मिलता है इस बहती हुई हवा में। तो इस तरह से पृथ्वी का घूर्णन सीधे प्रभावित करता है वायुदाब के वितरण को। इसके अलावा जल वाष्प के का जो दबाव है उसका भी वायु दाब के वितरण में हमें प्रभाव जो है वो देखने को मिलता है। अब जल वाष्प जो है वो मुख्यतः उन क्षेत्रों में पाया जाता है जहाँ पर कि हमें कम वायुदाब, वायु, कम वायुदाब से तात्पर्य है कि वहाँ पर तापमान ज़्यादा है। इसके अलावा अगर वायुदाब की माफ़ करिए, वहाँ पर जल वाष्प की मात्रा ज़्यादा है तो उसका जो दबाव है वो निचली परतों पर पड़ता है। इसके अलावा जल वाष्प का प्रभाव इस रूप में भी देखने को मिलता है क्योंकि जो मौसमी वितरण है वो भी जलवाष्प के वितरण के साथ जुड़ा हुआ है। तो उन क्षेत्रों में जहाँ पर शीत ऋतु होती है या तापमान अत्यधिक कम है वहाँ पर हमें ज़्यादा वायुदाब देखने को मिलता है, जबकि गर्मियों में सामान्यतः जो क्षेत्र हैं वो गर्म हो चुके होते हैं। और जैसा कि हमने पहले चर्चा की कि गर्मी और यानी ताप, उच्च तापमान और वायुदाब में विपरीत संबंध होता है। तो इस तरह से अगर तापमान ज़्यादा है और जल वाष्प कम है तो वहाँ पर भी हमें आ, कम वायुदाब देखने को मिलता है। अब वायुदाब का जो क्षैतिज वितरण है वो बहुत ही ज़्यादा अव्यवस्थित हम नहीं कह सकते, वो निश्चित रूप से एक प्रकार की एक पेटी का निर्माण करता है। तो अगर हम कहें कि वायुदाब का जो क्षैतिज वितरण है वो विभिन्न पेटियों की यानी प्रेशर बेल्ट्स के रूप में है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये पेटियाँ जो हैं वो चार प्रकार की हैं। सबसे पहले है इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट यानी भूमध्यरेखीय निम्न वायुदाब पेटी। दूसरा है सब ट्रॉपिक हाई प्रेशर बेल्ट यानी उप उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायुदाब पेटी। इसके बाद है सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट यानी उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी। और सबसे अंत में है पोलर हाई प्रेशर बेल्ट यानी ध्रुवीय उच्च वायुदाब पेटी। तो इस तरह से ये चार प्रमुख वायुदाब पेटियाँ हैं। इनमें एक आप एक चीज़ और विशेषता देखेंगे कि चूँकि भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटी भूमध्य रेखा के सहारे दोनों ही गोलार्धों में पाई जाती है। उसके अलावा जो बाकी तीन पेटियाँ हैं वो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में समान रूप से पाई जाती हैं। बस इनके साथ में हम उत्तरी और दक्षिणी नाम हम लगा देते हैं ताकि ये निश्चित हो सके कि ये उत्तरी गोलार्ध की हैं और दूसरी पेटी जो है वो दक्षिणी गोलार्ध की है।
सबसे पहले आइए हम बात करते हैं इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट की। हम चर्चा कर रहे थे कि कैसे भूमध्य रेखा पर सूर्य जो है वो वर्ष भर सीधे चमकता है। इस अत्यधिक तापमान के कारण हवा गर्म होती है और वह ऊपर उठने लगती है। चूँकि ऊपर उठती हवा की वजह से वहाँ पर वायु का घनत्व कम हो जाता है, उस तरह से वहाँ पर भूमध्यरेखीय निम्न वायुदाब पेटी का निर्माण होता है। इसका विस्तार भूमध्य रेखा से दोनों ओर उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश में 10 डिग्री उत्तरी और 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर हमें देखने को मिलता है। साथ ही चूँकि यहाँ पर लगभग एक समान वायुदाब है और वायुदाब में भिन्नता देखने को नहीं मिलती, जबकि हम यहाँ पर वायु का लंबवत प्रसार देखते हैं। इस तरह से यहाँ पर एक तरह से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पवन का प्रवाह देखने को मिले, नहीं मिलेगा, बल्कि एक शांति रहती है। इस कारण से इसे डोल्ड्रम यानी जोन ऑफ कॉम कहते हैं। इस बेल्ट की का जो की जो संक्रमण रेखा है, यानी जो दूसरी जब हम 10 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश की ओर जाते हैं तो वहाँ पर हमें एक इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन यानी आईटीसीजी देखने को मिलती है और ये एक संक्रमण सीमा सीमा है sub tropical high pressure belt के साथ में, और यहाँ पर पवनों का तीव्र प्रवाह हमें देखने को मिलता है। दूसरी पेटी है sub tropical high pressure belt. Sub tropical high pressure belt का जो विस्तार है वो 10 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों से दोनों ही गोलार्धों में 35 डिग्री अक्षांशों के मध्य है। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो कि भूमध्यरेखीय क्षेत्र से जो वायु गर्म होकर ऊपर उठती है वो पृथ्वी की घूर्णन गति की वजह से नीचे जब उतरती है, यानी ऊपर जाने पर वो ठंडी होती है और घूर्णन गति की वजह से जब वो नीचे उतरती है तो वो लगभग इन्हीं अक्षांशों में आती है और वायु जब नीचे उतर रही होती है तो वो ठंडी होने लगती है। साथ ही वहाँ पर वायु का जो घनत्व है वो भी बढ़ जाता है और इस कारण से यहाँ पर हमें ठंडी अधिक घनत्व वाली एक बड़े क्षेत्र में वायु देखने को मिलती है और जिस कारण से यहाँ पर उच्च वायुदाब पेटी का विस्तार हमें देखने को मिलता है। इसके बाद हम बात करते हैं सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट की। Sub polar low pressure belt यानी उप ध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी का विस्तार हमें 35 से 45 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के साथ में अगर आप देखें तो लगभग 35 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर आर्कटिक सर्कल के मध्य हम इसको पाते हैं। और उत्तरी गोलार्ध में जहाँ आर्कटिक सर्कल है वहीं दक्षिणी गोलार्ध में हम इसे 45 डिग्री दक्षिणी अक्षांश से अंटार्कटिक सर्कल तक हम इसका विस्तार देखते हैं।
इसे हम नॉर्थ सब पोलर लो और south sub polar low pressure belt के रूप में भी जानते हैं। जैसे कि हमने बात, हम बात कर रहे थे कि ये वायुदाब पेटियाँ दोनों ही गोलार्धों में समान रूप से पाई जाती हैं। चूँकि यहाँ पर जो वायु है उसका जो प्रवाह है वो एक और ध्रुवीय उच्च वायुदाब पेटी की ओर से हो रहा होता है, दूसरी तरफ जो उपोष्णकटिबंधीय उच्च वायुदाब पेटी है वहाँ से भी वायु आती है। तो ये दोनों ही तरफ से हम यहाँ पर हम वायु का प्रवाह हम देखते हैं। इसकी एक और विशेषता है। विशेषता यह है कि इसे अक्सर हम जोन ऑफ कन्वर्जेंस के रूप में जानते हैं, जिसे कि हम पोलर फ्रंट कहते हैं। तो इसका विस्तार भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। जो सबसे अंतिम वायुदाब पेटी है वो पोलर हाई प्रेशर बेल्ट है। उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में हम दोनों ही सम, दोनों ही गोलार्धों में समान रूप से इसका विस्तार पाते हैं और इसका निर्माण इस वजह से होता है कि एक तरफ आपने उदाहरण देखा होगा कि भूमध्य रेखीय क्षेत्र में वर्ष भर सूर्य सीधा चमकता है, तापमान ज़्यादा होता है, वहाँ पर निम्न वायुदाब पेटी का निर्माण होता है। लेकिन गोलार्धों पर सूर्य वर्ष भर अगर आप कहें तो तिरछा चमकता है, उसकी जो सूर्य की किरणें हैं वो तिरछी आती हैं, इस कारण से यहाँ पर तापमान काफ़ी कम रहता है। और जैसे कि तापमान और वायुदाब में में आप देखेंगे यहाँ पर एक समान रूप से संबंध पाया जाएगा, यानी तापमान बहुत निम्न है और वायुदाब बहुत ज़्यादा है, तो यानी जो ये विपरीत संबंध है यहाँ ये आपको देखने को मिलेगा। अब चूँकि यहाँ पर उच्च वायुदाब पेटी पाई जाती है तो यहाँ से पवनों का जो प्रवाह है वो हम जैसे बात कर रहे थे वो उपद्रवीय वायुदाब पेटियों की ओर हम देखते हैं। तो इस तरह से ये चार प्रेशर बेल्ट्स की बात हमने की कि कैसे संपूर्ण पृथ्वी में और दोनों ही गोल, गोलार्धों में समान रूप से इन वायुदाब पेटियों का विस्तार देखने को मिलता है। इसके अलावा वायुदाब में हम मौसमी वितरण की असमानता भी हमें देखने को मिलती है। अगर आप देखेंगे कि चूँकि दोनों ही गोलार्धों में जल और थल असमान वितरित है, उत्तरी गोलार्ध में जहाँ पर थल का ज़्यादा वितरण है जबकि दक्षिणी गोलार्ध में जलीय क्षेत्र ज़्यादा हैं, तो ये सारे कारक मिलकर वायुदाब के वितरण में मौसमी भिन्नता लाते हैं। साथ ही चूँकि सूर्य की किरणों का जो कोण है वो भी मौसम के अनुसार बदलता है, उसका भी प्रभाव हमें वायुदाब के वितरण में देखने को मिलता है। तो इस तरह से ये कुछ समान रूप से प्रभाव हैं जो वायुदाब के मौसमी वितरण में हमें देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले आइए हम बात करते हैं जनवरी के महीने में वायुदाब का वितरण किस प्रकार से पाया जाता है। सबसे पहले तो आप इस एक मानचित्र को एक बार देखें और इसको देखते हुए आप समझ पाएंगे कि कैसे दक्षिणी गोलार्ध में जो समदाब रेखाएं हैं उनका एक सामान्य रूप से प्रतिरूप है, जबकि उत्तरी गोलार्ध में ये बहुत ही असमान रूप से देखी जाती हैं। अब इस, ये क्या इंगित करती हैं? अब इसका तात्पर्य अगर आप देखेंगे कि चूंकि स्थलीय भाग जल्दी ठंडे और गर्म होते हैं, जबकि जल भागों में हमें तापमान में जो अंतर है वो धीरे धीरे देखने को मिलता है। यही कारण है कि ठंडियों में स्थलीय भाग तेजी के साथ ठंडे हो जाते हैं, जबकि जलीय भाग अपेक्षाकृत गर्म होते हैं। तो अब इसको हम दोनों ही गोलार्धों में इसके वितरण को देखेंगे। अगर हम दक्षिणी गोलार्ध में जाएं तो आप देखेंगे कि सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट का जो वृत्त है वो संपूर्ण पृथ्वी में एक समान रूप से वितरित होता है। इसमें कोई भी बीच में रुकावट देखने को नहीं मिलती। कारण ये होता है कि चूंकि दक्षिणी गोलार्ध में स्थलीय भाग काफ़ी कम पाए जाते हैं, लेकिन जब हम जैसे ही हम उत्तरी गोलार्ध में आते हैं तो वहाँ मुख्यतः <coughs> माफ़ करें, वहाँ मुख्यतः निम्न वायुदाब के मुख्यतः दो केंद्र देखने को मिलेंगे, जिनका विस्तार आइसलैंड और एलिशियन लो के रूप में हम देखते हैं नॉर्थ अटलांटिक और नॉर्थ पैसिफिक ओशन में। तो इस तरह से उत्तरी और दक्षिणी गोलार्धों में ये भिन्नता देखने को मिलती है। साथ ही अगर आप देखें कि जो सब tropical high pressure cells हैं वो मुख्यतः दक्षिणी गोलार्ध में जल क्षेत्र में है, जबकि <clears throat> जबकि उत्तरी गोलार्ध में इनका विस्तार मुख्यतः स्थलीय भागों में पाया जाता है। नमस्कार।